तो इस वीडियो में जो हम सीरिया का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Fiorentina vs Milan के बीच। मैच का वेन्यू होगा फियोरेंटीना। रात में 1:15 AM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों जो एसी मिलान है ये one of the top side मानी जाती है इटालियन सीरिया की, और इस सीजन ये वन ऑफ द फेवरेट है सीरिया ए टाइटल जीतने के लिए। बात करें फियोरेंटीना की, ये आप कह सकते हैं कि एक मिड टेबल की साइड है। तो अभी मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाऊं तो एसी मिलान अभी टॉप टू में है और बहुत अच्छा चांस है कि काफ़ी सीजन्स बाद वो यहाँ पे स्कूडेटो यानी कि सीरिया ए का टाइटल इस सीजन जीत जीत सकते हैं, अगर वो ऐसी परफॉर्मेंसेस एंड तक ले जाते हैं सीजन के। दस बारह में से अपने दस मैचेस वो जीते हैं, दो ड्रॉज हैं, अभी तक वो एक भी मैच नहीं आ रहे हैं। बहुत अच्छे छब्बीस गोल स्कोर किए हैं, ग्यारह गोल उन्होंने कंसीड किए, थर्टी टू उनके पॉइंट है और नेपोली के भी थर्टी टू पॉइंट है। और अगर आज एसी मिलान जीतती है तो वो कुछ टाइम के लिए टॉप ऑफ द टेबल में आ जाएगी जब तक नेपोली अपना मैच नहीं खेलती। तो एसी मिलान के लिए मैच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर उनको टाइटल रेस में बने रहना है, because Napoli उनको टो टू टो फाइट दे रही है। बात करें फियोरेंटीना, ये भी अच्छा कर रहे हैं under new manager, number seven position में बारह में छः विन है, लेकिन छः उनकी लॉसेस भी है, यानी कि एक भी ड्रॉ नहीं है। या तो ये मैचेस अपने जीतते हैं या सीधे हारते हैं। अच्छे सोलह गोल मारे हैं, चौदह गोल इन्होंने कंसीड कर दिए, अट्ठारह इनके पॉइंट है। बट इन दोनों टीम्स में स्क्वाड क्वालिटी की बात करूँ तो मिलान की स्क्वाड क्वालिटी काफ़ी बेटर है और मैं आगे कुछ बताऊंगा आपको कि फियोरेंटीना के कुछ मेन डिफेंडर्स अनअवेलेबल हैं, जिस वजह से मेरे अकॉर्डिंग फियोरेंटीना अपने घर में फेवरेट्स नहीं है, मिलान यहाँ पे फेवरेट्स होने वाली है इस मैच में। फिलहाल रिसेंट फॉर्म भी आप देखिए, फियोरेंटीना की बहुत अप एंड डाउन सी रिसेंट फॉर्म है। लाजियो बड़े क्लब से हारे हैं वन नील से, थ्री नील से छोटे क्लब स्पेजिया को हराया, फिर जुवेंटस से वन नील से हारे हैं। यानी कि जब ये अपने से बड़े क्लब से खेल रहे हैं उनसे ये हार जा रहे हैं, अच्छी फाइट देके नैरो मार्जिन से, लेकिन जब वीक क्लब से खेल रहे हैं उनको ये इजीली हरा दे रहे हैं। बाकी एसी मिलान की रिसेंट फॉर्म अच्छी है, टू वन टॉप क्लब रोमा को हराया, वन वन ड्रॉ है इनका चैंपियंस लीग में, और अपने आर्च राइवल इंटर से भी इन्होंने वन वन ड्रॉ किया है। तो रिसेंट फॉर्म के मामले में भी एसी मिलान आगे है। बाकी मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ, वो ये है AC Milan are undefeated in their last five away matches against Fiorentina in all competition. ये भी उनका फियोरेंटीना के अगेंस्ट अवे मैच है और वो अनडिफिटेड है अपने पिछले पांच अवे मैचेस में फियोरेंटीना के अगेंस्ट। तो अभी तक मैंने आपको जितनी भी चीज़ें बताई, टेबल दिखाया, रिसेंट फॉर्म दिखाई, सब एक तरफ इंडिकेशन कर रही है कि एसी मिलान इस मैच में फेवरेट्स होने वाली है। बट ग्रैंड लीग में आप कुछ कॉम्बिनेशन फियोरेंटीना फेवर के बनाना, लेकिन स्मॉल लीग में हम एसी मिलान को ही फेवर करके अपनी टीम बनाने वाले हैं।
फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप की बात करते हैं, उससे पहले एक बार रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर लीजिए। फोर थाउजेंड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले हम एसी मिलान की बात करेंगे, ये फेवरेट्स हैं, इनके हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे स्मॉल लीग में यानी कि सेवन, और फियोरेंटीना के पिक करेंगे सिर्फ फोर प्लेयर। इनके लिए माइक मैनियान, कलाब्रिया, मेसियास, टोमोरी और रेबिज बाहर है। रेबिज का डाउटफुल है थोड़ा, बाकी सभी कंफर्म बाहर है। तो इनकी इलेवन देखते हैं। टटारू सानो इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर है कलुलू, रोमंग्योली, कियार और थियो हर्नांडिस। अभी के लिए किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं एसी मिलान को करूंगा। मेरे को इनका क्लीन शीट का अच्छा चांस लग रहा है तो मैं इनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक करूंगा। आप चारों पिक कर सकते हैं, अच्छी स्ट्रेटेजी रहेगी, नहीं तो मिनिमम तीन तो आप श्योरली पिक कर लीजिए। फिलहाल अगर आपको तीन पिक करना है इनके डिफेंस में, मेरी number one choice Theo Hernandez रहेंगे, जो इनके मेन चॉइस लेफ्ट बैक है और आपको याद होगा फ्रांस नेशनल टीम में भी खेले थे, वहां भी इन्होंने अच्छा किया है। और ये गोल स्कोरिंग लेफ्ट बैक है जो ऑफेंसिव वर्क बहुत बहुत इंप्रेसिव करते हैं, यानी कि गोल असिस्ट करने में केपेबल है और डिफेंसिव पॉइंट भी देते हैं। क्लीन शीट आएगी उसके भी पॉइंट देंगे। तो इवन लो स्कोरिंग मैच में आप थियो हर्नांडिस को एज अ वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। तो थियो हर्नांडिस मेरी नंबर वन पिक रहेंगे, एक गोल और तीन असिस्ट इस सीजन ऑलरेडी कर चुके हैं। नंबर टू पिक मेरी रहेंगे कलुलू। वैसे इनके मेन चॉइस राइट बैक नहीं है, कलाब्रिया है, लेकिन यहाँ पे हम एक शिफ्ट राइट बैक खेलेंगे, सीबी है, सेंटर बैक है, बट कलाब्रिया भी इस मैच में आने अवेलेबल है, तो यहाँ पे एकदम मेक शिफ्ट राइट बैक खेलेंगे। टैकलिंग स्टैट ठीक ठाक है। दूसरी बड़ी बात, ये सिर्फ एट क्रेडिट के मुझे मिल रहे हैं, इस मैच में क्रेडिट प्रॉब्लम होने वाली है, तो कलुलू अभी के लिए मेरी नंबर टू चॉइस रहेंगे। नंबर थ्री चॉइस मेरी रोमन ग्योली रहेंगे, जो के से अच्छे डिफेंसिव पॉइंट देते हैं फैंटेसी वाइज। लास्ट चॉइस मेरी रहेंगे के आर, यानी कि किसी एक को ड्रॉप करना आप के आर को कर सकते हैं, बट के आर रोमन ग्योली में कोई भी रैंडम गोल मार सकता है, लेकिन वो पूरा लक वाली बात है। स्टिल अभी के लिए मैं Hernandez then Kalulu then Romagnoli then चार सॉरी then के आर, ये मेरा सीक्वेंस रहेगा। मिडफील्ड में फ्रैंक कैसी हंड्रेड परसेंट में रिकमेंड करूंगा, नंबर वन पिक मेरी रहेंगे। ये दोस्तों एक गोल स्कोरिंग मिडफील्डर है जो आपको डिफेंसिव वर्क भी देता है, और इसके साथ ही केसी कभी कभी इनकी पेनल्टीज या आप कह लीजिए मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है। वैसे इस मैच में जलातान भी है, लेकिन यहाँ पे पूरा फिफ्टी फिफ्टी कॉल रहेगा। अगर मान लीजिए जलातान जल्दी सब्सिट्यूट होते हैं, जनरली कैसी पूरा मैच खेलते हैं तो कैसी पेनल्टी लेंगे, तो यहाँ पे कैसी और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अभी के लिए अगर जलातान फील्ड में तो थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, बट अगर जलातान फील्ड में नहीं हुए तो कैसी ही मेन चॉइस पेनल्टी टेकर रहेंगे। तो फ्रैंक कैसी वैसे ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ऑल्दो इस सीजन उतना अप टू द मार्क भी नहीं किया था, सिर्फ दो, दो गोल मारे हैं, लेकिन लास्ट सीजन इन्होंने टेन के समथिंग गोल मारे थे। तो कैसी मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। सांड्रो टोनाली आपके लिए एक ऑप्शन हो सकते हैं, अच्छे डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर हैं।
जो आपको पासेस, टैकलिंग, इंटरसेप्शन के अलावा चांस वगैरह क्रिएट करके भी देंगे। और मैं कुछ कुछ मैचेस देख रहा था, कॉर्नर फ्री किक वगैरह भी ले रहे थे एसी मिलान से, तो मिडफील्ड में एक डिसेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। क्रेडिट भी कम है, सिलेक्शन भी अच्छा है, तो कंसीडर किए जा सकते हैं। सैली मेकर बहुत इनकंसिस्टेंट प्लेयर है, क्वालिटी बहुत है लेकिन रिसेंट कुछ मैचेस अच्छे नहीं गए और बहुत ज़्यादा इनकंसिस्टेंट है, तो इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में इग्नोर करते हैं। ब्राहिम डियाज दोस्तों प्लेयर बहुत अच्छा है बट रिसेंट फॉर्म इनकी भी कुछ ज़्यादा खास नहीं चल रही, लेकिन ये प्लेयर रियल मैड्रिड में खेलता था पहले और अब यहाँ है। स्टार्ट अच्छा गया सीजन का, तीन गोल एक असिस्ट है, लेकिन रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं चल रही और अभी के लिए थोड़ा ज़्यादा क्रेडिट है, नाइन पॉइंट फाइव है शायद, इस वजह से मैं अपनी टीम में एडजस्ट नहीं कर पाया था। लेकिन अगर मेरे पास क्रेडिट प्रॉब्लम नहीं होगी मैं इनको सैंड्रो टोनाली से ऊपर प्रीफर करूंगा, बिकॉज ये ओपन प्ले से गोल असिस्ट कर सकता है। टोनाली उतना ओपन प्ले से गोल असिस्ट नहीं कर पाता, लेकिन ब्राहिम डियाज पूरी तरह से केपेबल है। अभी के लिए क्रेडिट प्रॉब्लम होती है मैं जाऊंगा सैंड्रो टोनाली के साथ, क्रेडिट प्रॉब्लम नहीं होती मैं इनको ड्रॉप करके पिक करूंगा ब्राहिम डियाज को। राफेल लियाओ मैं कहूँगा मस्ट पिक है, चार गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, जॉइंट टॉप स्कोरर है सीजन के, फॉर्म अच्छी चल रही है तो श्योरली रिकमेंड करूंगा। ज़्लातान इब्राहिमोविच आप में से जो फुटबॉल रेगुलर देखता है इनका बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है। एक टाइम में जब पीक में थे वर्ल्ड के बेस्ट स्ट्राइकर में काउंट होते थे, अभी भी दोस्तों इतनी एज हो गई है लगभग फोर्टी के आसपास, लेकिन क्वालिटी अभी भी है, वही वाला फिनिशिंग एबिलिटी है जो पहले हुआ करती थी। श्योरली पिक करूंगा ज़्लातान को, एक रिलायबल कैप्टनसी ऑप्शन भी इस मैच में रहने वाले हैं। हाँ ये हो सकता है अगर ज़्लातान हल्का इनका ऑफ डे जाता है तो ये सब्सिट्यूट हो सकते हैं, इनके प्लेस में जीरो आ सकते हैं सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट के आसपास, बट ज़्लातान जैसे प्लेयर को मैं ड्रॉप करने का बिल्कुल भी सजेशन नहीं दूंगा और आप श्योरली इनको कैप्टन कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है इतना गोल असिस्ट नहीं मार पाएंगे तो एज अ प्लेयर फिर भी पिक कर लीजिए, क्योंकि ज़्लातान है कभी भी इंडिविजुअल ब्रिलियंस प्रोड्यूस कर सकते हैं। अभी के लिए मैं तो कैप्टन करने वाला हूँ ज़्लातान इब्राहिमोविच को, और हाई चांसेस है जब ये तक ये फील्ड में होंगे पेनाल्टी भी ले सकते हैं, मतलब फिफ्टी फिफ्टी है इनमें और कैसी में। तो ये मिलान की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ पे आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी अभी तक के इनके स्टेट है सीरिया आके। अब हम अपोनेंट की बात करते हैं, उससे पहले फिर से रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या टॉप पिन comment में, वहां से जाइए और Telegram Channel से ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं फियोरेंटीना की। पुलगर, ड्रगोस्की, नस्टेसिक ये सभी बेनासी बाहर हैं, बट मेन न्यूज़ क्या है, मार्टिनेज क्वार्टा और मिलिंकोविच जो इनके मेन चॉइस दोनों सेंटर बैक है वो इस मैच में सस्पेंडेड है, तो बहुत बड़ा लॉस है। इनको मेक शिफ्ट सेंटर बैक के साथ खेलना पड़ेगा, यानी कि टॉप इनके सेंटर बैक नहीं है, इस वजह से डिफेंसिव वाइज इस मैच में वीक हुए हैं। तो टेरासियानो इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, इनको रिकमेंड करूंगा। चार इनके डिफेंडर होंगे, ओड्रियोजोला, वेन्यूटी, इगोर और बिरागी। अब ये दोनों वेन्यूटी हो गए, ये तो ऐसा सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर है, यहाँ पे मेक शिफ्ट सेंटर बैक खेलेंगे और इगोर को इतने मौके नहीं मिलते, इनके थर्ड चॉइस सेंटर बैक है। तो ये दोनों के होने से टीम वीक हुई है, इसका फायदा मिलान उठा सकती है। अभी के लिए अगर इनके डिफेंस में किसी के साथ जाना हो, मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे क्रिस्टियानो बिरागी, जो इनके कैप्टन भी है, मेन लेफ्ट बैक है, ऑफेंसिवली बहुत अच्छे हैं, डिफेंसिव वर्क करते हैं, बट कभी कभी ना ये बंदा आके रैंडम पेनाल्टी लेता है। मैंने एक मैच देखा, वैसे जनरली पेनाल्टी व्लाहोविक लेते हैं, उस मैच में व्लाहोविक भी फील्ड में थे लेकिन बिरागी ने पेनाल्टी ली थी, तो इस वजह से क्या भरोसा आज पेनाल्टी मिली बिरागी ले ले। वैसे हाई चांसेस व्लाहोविक का ही है, लेकिन बिरागी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होते हैं, असिस्ट पोटेंशियल है, किसी के साथ जाना है मेरी नंबर वन चॉइस बिरागी रहेंगे इनके डिफेंस से। अगर मैं दिखाऊं एक गोल है वैसे तो, लेकिन क्वालिटी बहुत है। नंबर टू चॉइस मेरी ओड्रियोजोला रहेंगे, रियल मैड्रिड से यहाँ लोन में है, ऑफेंसिव डिफेंसिव वर्क करते हैं। वैसे मैं इनका एक ही डिफेंडर रिकमेंड करूंगा आपको अगर आपको पिक करना है। टोरेरा डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, ठीक ठाक प्लेयर है, former Arsenal player, defensive work कर सकते हैं, एक ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। कैस्ट्रोविली दोस्तों प्लेयर के पास बहुत बहुत क्वालिटी है, बट इस सीजन बिल्कुल अच्छा नहीं किया इन्होंने, फैंटेसी वाइज भी, ओवरऑल गेम प्ले वाइज भी। पोटेंशियल बहुत है, क्वालिटी बहुत है, लेकिन अभी तक इस सीजन बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, तो अभी के लिए मैं पिक नहीं करने वाला। पॉइंट लेना है, कैस्ट्रोविली पे पॉइंट लिया जा सकता है, क्रेडिट भी इनका कम है, लेकिन अभी के लिए मैं इग्नोर करता हूँ बिकॉज आउट ऑफ फॉर्म है। बोनावेंटुरा इनके सबसे इंपॉर्टेंट मिडफील्डर हैं, ये प्लेयर डिफेंसिव वर्क भी करता है, ऑफेंसिव वर्क भी करता है, एक गोल दो असिस्ट है और डिफेंसिव वर्क भी करता है, सिलेक्शन भी हाई है, तो बोनावेंटुरा को मैं यहाँ पे श्योरली रिकमेंड करने वाला हूँ। अब इस टीम का टेलिस्मैन बेस्ट प्लेयर है डूसान व्लाहोविक, जो अभी यूरोप में जिन्होंने सनसनी मचा रखी है, इनके पीछे टॉप के कई क्लब्स पड़े हैं, पीक में चल रहे हैं अभी कह लीजिए, मतलब धीरे धीरे और अच्छे होते जाएंगे, लेकिन अभी धीरे धीरे पीक में आते जा रहे हैं। आठ गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, तो हंड्रेड परसेंट व्लाहोविक में रिकमेंड करूंगा। अगर आपको लग रहा फियोरेंटीना स्कोर करेगी तो यहाँ पे हाई चांसेस है कि वो व्लाहोविक के थ्रू ही आ सकता है, तो इवन आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। तो व्लाहोविक मैं सोनली पिक करने वाला हूँ। कैलेहॉन प्लेयर अच्छे हैं, एक टाइम में जब पीक में थे तो टॉप क्वालिटी प्लेयर थे, नेपोली में खेलते थे, इनका प्लेयर था इंसीनिया कैलेहॉन का, लेकिन अभी के लिए क्या है ना, कैलेहॉन के अब एज हो गई है, उतना अच्छा नहीं कर पा रहे, इनकंसिस्टेंट हो गए, क्वालिटी है अभी भी, बट अभी के लिए मैं इग्नोर करता हूँ। और दूसरा एक फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, वहाँ हमारे पास वैसे ही बहुत सारे ऑप्शन है। सापोनोरा, ये भी एक पॉइंट पिक की तरह आप मिडफील्ड में कंसीडर कर सकते हैं, मिडफील्ड सेक्शन में मिलेंगे, एक ऑप्शन हो सकते हैं। ठीक ठाक प्लेयर है, एक गोल दो असिस्ट है, गोल असिस्ट कर सकते हैं, अगर गोल असिस्ट नहीं आए फ्लॉप जाएंगे तो मे बी पॉइंट लेना है देन ओनली पिक करना, अभी के लिए मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ। तो ये फियोरेंटीना की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने बता दी, थोड़ा जल्दी बताइए बिकॉज मैच स्टार्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। बाकी पेनाल्टी व्लाहोविक लेंगे, हाई चांसेस है, सेकंड चॉइस पेनाल्टी टेकर बिरागी है, लेकिन कभी भी इनमें से कोई भी पेनाल्टी ले सकता है, कॉर्नर किक वगैरह भी बिरागी लेते हैं और कभी कभी बोनावेंटुरा लेते हैं। फिलहाल ये अभी तक के इनके इस सीजन के सीरिया आके स्टेट है। अभी जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू वन या एक टू नील मिलान विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। मिलान मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे फेवरेट है, बट यहाँ पे टू वन फियोरेंटीना हो सकता है, तो ग्रैंड लीग में अपसेट वाली टीम जरूर ले जाना। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने लिया फियोरेंटीना के, उनके एक मेन चॉइस डिफेंडर बिरागी ले लिए, यहाँ रोमन ग्योली, थियो हर्नांडिस और कलुलू मैंने लिए। कैसी मैंने पिक किए हैं, टोनाली बिकॉज क्रेडिट प्रॉब्लम होती, नहीं तो मैं इनके प्लेस में ब्राहिम डियास पिक करता। जलातान जो मेरे कैप्टन और लियाओ मैंने पिक किए। यहाँ मैंने व्लाहोइक और बोनावेंटुरा पिक किए। वाइस कैप्टनसी अगर आप मिलान फेवर कर रहे हैं लियाओ को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं, थियो हर्नांडिस को या कैसी को। अगर आपको लग रहा है अपोनेंट मारेगा व्लाहोइक को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। अगर आपको लग रहा है जलातान फ्लॉप जाएंगे आप कैप्टन लियाओ कर सकते हैं। ये पूरी चॉइस आपकी है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी Telegram Channel में लाइनअप आने के बाद मैं अपडेट कर दूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।